Hello everyone, welcome to our YouTube channel the Chemistry Corner. Guys, आज हम अपना इलेवेंथ क्लास का चैप्टर फर्स्ट चैप्टर जो है some basic concept of chemistry start करने जा रहे हैं। आज बेसिकली उसका लेक्चर नंबर वन होगा। ऐसे ही हम पूरी एनसीईआरटी को कवर करते हुए चलेंगे। तो देखो, इस चैप्टर के अंदर देखो हम बेसिकली हमें क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के अंदर हमें ना पूरे जो बेसिक कॉन्सेप्ट है chemistry के अंदर, जो बेसिक टर्म्स यूज होने वाली है, बेसिकली हम chemistry को पूरा डिटेल से समझने वाले हैं यहाँ पर कि chemistry की इंपॉर्टेंस क्यों है, हम chemistry को पढ़ते क्यों, chemistry इतनी एसेंशियल क्यों है हमारी लाइफ के लिए। तो देखो, अगर हम chemistry की इंपॉर्टेंस की बात करें, सबसे पहले हम इसकी इंपॉर्टेंस देखते हैं कि chemistry की इंपॉर्टेंस क्या है हमारी लाइफ में। तो जब कभी देखो आपको अगर chemistry की बात आती है तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या चलता है? आपके माइंड में सबसे पहले दवाई, मेडिसिन वगैरह चलती है कि chemistry के अंदर भाई दवाई या मेडिसिन वगैरह यूज होती होंगी, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें जैसे जो प्रॉपर फंक्शनिंग है ना हमारे ब्रेन की, कि कब हमें मतलब कि खुश होना है, कब हमें मतलब कि जो हम इमोशंस हमारे अंदर चल रहे हैं, जो वेरियस हार्मोन्स, हार्मोन्स बैलेंस जो हो रहे हैं, केमिकल प्रोसेसेस जो हमारी बॉडी के अंदर चल रहे हैं, वो सारे जो प्रॉपर फंक्शनिंग जो है हमारी ब्रेन की, वो everything is around chemistry, chemistry की हेल्प से ही होती है वो भी। अब अगर हम बात करें मेडिकल इंडस्ट्रीज में कैसे chemistry का रोल है, तो लाइफ सेविंग जो मेडिसिन होती है, जैसे मान लो किसी को फीवर आ गया या किसी को कफ कोल्ड वगैरह हो रहा है, तो उसके अंदर भी हम जो दवाई वगैरह लेते हैं तो उसके पीछे भी क्या है, जस्ट chemistry. तो अगर हम बात करें अपनी जैसे एक वो सबसे मेजर जो कैंसर के लिए ट्रीटमेंट के लिए एक मेडिसिन यूज होती है, कीमोथेरेपी वगैरह हम यूज करते हैं। और इसके अलावा एक मेडिसिन होती है जो कॉमनली दी जाती है सिस्प्लेटिन करके, सिस्प्लेटिन मेडिसिन जो कैंसर के ट्रीटमेंट में दी जाती है। इसके अलावा एग्रीकल्चर में भी chemistry का बहुत बड़ा रोल है। अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें, एग्रीकल्चर के अंदर जैसे हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर भी भाई जैसे किसी को आयरन की डेफिशिएंसी हो गई, विटामिन की, किसी विटामिन की वो डेफिशिएंसी हो गई, तो उसके जैसे वैसे ही सेम जो होता है ना एग्रीकल्चर के अंदर भी प्लांट्स के अंदर क्या होता है, उनके अंदर भी डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उनको लिए क्या होता है एग्रीकल्चर के अंदर इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स और जो वेरियस जो वो फर्टिलाइजर्स वगैरह आते हैं वो डालते हैं, तो वो भी क्या है ऑल अराउंड chemistry है उनके पीछे भी अगर हम बात करें तो। तो ये तो बात हो गई chemistry की इंपॉर्टेंस के बारे में। अब अगर हम बात करें कि chemistry की इंपॉर्टेंस तो हो गई, अब chemistry होती क्या है, व्हाट इज chemistry. अब हम chemistry की डेफिनेशन की अगर हम बात करें, सबसे पहले हमारी माइंड में यही बात आएगी कि chemistry क्या होती है। तो chemistry is the branch of science which deals with the complete study of matter. इसके अंदर हमें क्या करना होता है, इसके अंदर हम कंप्लीट स्टडी करेंगे matter की, ठीक है। Matter की जैसे मान लो उसकी कंप्लीट स्टडी से मतलब उसका स्ट्रक्चर, उसकी कंपोजिशन, उसकी फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज। अब सबसे अब आपके माइंड में ना एक क्वेश्चन चल रहा होगा कि व्हाट इज matter, कि matter क्या होता है। देखो अगर हम matter की बात करें ना, अगर हम matter की बात करें कि matter क्या होता है, जैसे मान लो ये मेरे हाथ में ये पेन है, ठीक है। अब इसकी अगर हम बात करें पेन की, तो इसका कुछ मास है और इस, ये क्या है, स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, तो ये क्या है, मैटर है। इसके अलावा हम ह्यूमन बींग्स भी, अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, ह्यूमन बींग्स भी क्या करते हैं, उनका कुछ मास होता है और वो भी स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, तो वो भी क्या है, मैटर है। Anything that has mass and occupy some space is called matter. अगर हम डेफिनेशन की बात करें, अगर इसको हम समझे कि कोई भी चीज जिसका कुछ मास हो और जो स्पेस ऑक्यूपाई करे वो क्या होती है, मैटर होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एग्जाम्पल हम देखें, शुगर, सैंड, पेन, ऐसे सारे एग्जाम्पल्स। बट अगर मान लो अभी मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, ठीक है, या फिर बहुत ज्यादा खुश हूँ, या मुझे किसी चीज को देखे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है, ठीक है, तो जो फीलिंग्स होती है ना, जो अब वो अगर मैं खुश हूँ तो किसी को दिख रहा है नहीं, ठीक है, उसका कुछ मास है, उसका कुछ वॉल्यूम है नहीं है ना, वो तो फीलिंग्स वो मेरे अंदर ही चल रही है, तो जो फीलिंग्स होती है ना वो मैटर के मैटर का पार्ट नहीं है, इट्स जस्ट अ फीलिंग्स। तो उनको हम, उनका कुछ ना तो मास होता है ना उनका कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं वो, तो वो उसको मैटर का पार्ट नहीं बोलते हैं। अब हम नेक्स्ट हम करने वाले हैं कि मैटर को हम क्लासीफाई कैसे करते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर की बात करें, मैटर को जब अब देखो क्लासिफिकेशन के लिए जरूरी क्यों भाई, क्लासिफिकेशन हम करते ही क्यों है मैटर को, तो देखो जैसे ही भाई क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। जैसे मान लो लाइब्रेरी गई मैं और मुझे chemistry की बुक पढ़नी है, अब मेरे को chemistry की बुक पढ़नी है, लेकिन वहाँ पे ना मुझे हिस्ट्री की बुक्स मिल रही है, दूसरे का कोई किसी उसके अंदर मुझे फिजिक्स की बुक दिख रही है, तो बट होता क्या है उसके अंदर है ना हमें क्लासीफाई करके रखना होता है कि चीजें ताकि सिस्टमेटिक हो जाए। तो क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर की अगर हम बात करें तो इसको हमें ना दो टाइप से क्लासीफाई कर सकते हैं, on the basis of physical behaviour, second is on the basis of chemical behaviour. अब फिजिकल बिहेवियर और केमिकल बिहेवियर से मतलब क्या है, अगर हम फिजिकल बिहेवियर की बात करें, फिजिकल बिहेवियर के अंदर क्या होता है, देखो जैसे मान लो कोई इंसान है, आप उसको देख के क्या बताओगे भाई उसने किस कलर की टी शर्ट पहन रखी है, या मतलब कि वो कैसा दिखता है, पतला है मोटा है, तो बेसिकली जो चीजें हमें विजिबल होती है ना, जैसे उसकी कलर स्टेट वगैरह, तो वो होता है फिजिकल बिहेवियर के अंदर, ठीक है। केमिकल बिहेवियर की अगर हम बात करें, केमिकल बिहेवियर क्या होता है, केमिकल बिहेवियर अगर हम देखें तो जैसे मान लो अब तुम किसी को देख के तो बता सकते हो कि भाई वो पतला है मोटा है, उसका कलर कैसा है, उसका कॉम्प्लेक्शन वगैरह देख के हम बता सकते हैं, लेकिन अब वो अंदर से कैसा है, it is a good person और बैड पर्सन, वो तो हमें नहीं पता ना। अब किसी के अंदर क्या चल रहा है वो तो हमें नहीं पता, ठीक है। तो वो होता है केमिकल बिहेवियर, जो अंदर है ना, जो चीजें जो हमें दिखाई नहीं देती वो होते हैं केमिकल के अंदर आते हैं। अब अगर हम फिजिकल बिहेवियर की बात करें, फिजिकल बिहेवियर तो आप लोगों ने ना नाइन्थ क्लास में भी स्टडी किया होगा कि जो मैटर होता है वो थ्री स्टेट्स की तरह एग्जिस्ट करता है, सॉलिड, लिक्विड्स एंड गैसेस, ठीक है। और इसकी different different property, characteristic properties आप लोगों ने स्टडी की होगी कि सॉलिड्स की डेफिनेट शेप होती है, डेफिनेट वॉल्यूम होता है, लिक्विड्स की डेफिनेट शेप नहीं होती, डेफिनेट वॉल्यूम होता है, और गैसेस की ना तो शेप डेफिनेट होती है ना ही वॉल्यूम डेफिनेट होता है। और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज है जो आप लोगों ने स्टडी की होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं केमिकल बिहेवियर के बेसिस पे हम मैटर को कैसे क्लासीफाई करते हैं। अगर हम केमिकली देखें तो केमिकली मैटर को सब डिवाइड किया गया है दो कैटेगरीज में, One is pure substance and second one is mixtures. अगर हम प्योर सब्सटेंसेस की बात करें, प्योर सब्सटेंसेस क्या होता है, इनको क्लासीफाई किया गया है on the basis of composition. Composition के बेसिस पे इनको क्लासीफाई किया गया है। अब कंपोजिशन से मतलब क्या है? कंपोजिशन का मतलब है कि अब उसके अंदर क्या प्रेजेंट है। भाई हमें तो अंदर की चीजें देखनी है ना कि मैटर के अंदर कैसे पार्टिकल्स प्रेजेंट है, कैसे क्या क्या चीज है। तो प्योर सब्सटेंसेस के अंदर है ना जो पार्टिकल्स होते हैं उनकी कंपोजिशन फिक्स्ड होती है, फिक्स्ड कंपोजिशन होती है। और अगर हम मिक्सचर की बात करें ना तो मिक्सचर के अंदर क्या होता है, वेरिएबल कंपोजिशन होती है। वेरिएबल का मतलब होता है नॉट फिक्स्ड, उसके अंदर कंपोजिशन जो होती है पार्टिकल्स की वो फिक्स्ड नहीं होती। अब हम इनको डिटेल से देखेंगे, पहले हम प्योर सब्सटेंसेस को समझेंगे, देन उसके बाद हम मिक्सचर को समझेंगे। तो देखो अब हम बात करते हैं प्योर सब्सटेंसेस की। अगर हम प्योर सब्सटेंसेस की बात करें, प्योर सब्सटेंसेस को हम फर्दर सब डिवाइड करते हैं एलिमेंट्स के अंदर एंड कंपाउंड्स के अंदर। अगर हम बात करें एलिमेंट्स की, एलिमेंट्स जो होते हैं it is made up of same type of atom. इसके अंदर सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर बनता है। सेम टाइप ऑफ एटम से मतलब क्या है, जैसे मान लो आप, आ, आ, जैसे मान लो मेरे हाथ में एक एल्यूमिनियम की रोड है। अब एल्यूमिनियम की जो रोड है, एल्यूमिनियम की रोड के अंदर सिर्फ क्या होंगे, एल्यूमिनियम के ही तो पार्टिकल होंगे ना। अब ये तो है नहीं उसके अंदर आयरन के पार्टिकल आ जाएँगे, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो सेम ऐसे ही जैसे आयरन की रोड है तो आयरन की रोड में सिर्फ आयरन के ही पार्टिकल होंगे और किसी के तो पार्टिकल नहीं हो सकते उसके अंदर। तो ऐसा मतलब कि एलिमेंट को हम ये बोलेंगे कि एलिमेंट वो प्योर सब्सटेंस है जो सिर्फ सेम टाइप के एटम से मिलकर बनता है। जैसे सोडियम हो गया, आयरन, एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, ये सेम टाइप के एटम से मिलकर बनते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम कंपाउंड्स की। अगर हम कंपाउंड्स की बात करें तो compounds are made up of different type of atom, ये डिफरेंट टाइप ऑफ एटम से मिलकर बनते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल एच टू हो गया, सी ओ टू, एन अमोनिया हो गया हमारे पास। तो वाटर के अंदर क्या होता है, एक एटम किसका होता है, ऑक्सीजन का, और दो एटम किसके होते हैं, हाइड्रोजन के। तो ये क्या हो गया हमारे पास, कंपाउंड, क्योंकि दो डिफरेंट एटम से मिलकर बना है। ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड एक एटम क्या होगा कार्बन का, और दो एटम किसके हो गई, ऑक्सीजन के। तो ये भी हमारे पास क्या हो गया, कंपाउंड हो गया। अमोनिया के अंदर हम बात करें तो अमोनिया के अंदर क्या होता है, अमोनिया के अंदर एक एटम तो हमारे पास नाइट्रोजन का हो गया और तीन एटम हमारे पास क्या हो गए, हाइड्रोजन के हो गए। तो ये सारे बेसिकली क्या हमारे पास डिफरेंट टाइप ऑफ एटम से मिलकर बने हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड बोलते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि मतलब कि मिक्सचर क्या होता है हमारे पास। अब हम मिक्सचर की बात करेंगे, ओके। देखो मिक्सचर की अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें, मिक्सचर के अंदर क्या होता है, मिक्सचर को हम फर्दर सब डिवाइड करते हैं दो के अंदर, one is homogeneous mixture and second one is heterogeneous mixture. अब हम बात करते हैं होमोजीनियस मिक्सचर की। होमोजीनियस मिक्सचर देखो क्या होता है। होमोजीनियस मिक्सचर जैसे मान लो लेमन जूस है या चाय है, अगर हम चाय की बात करें, लेमन जूस की बात करें, अब चाय के अंदर देखो क्या क्या चीजें मिलती है भाई, चीनी डलती है, पानी, दूध, वो टी लीव्स भी डलती है। अब उनको जब चाय पीने के लिए हम ले जाते हैं तो उसको क्या हम सेपरेट कर सकते हैं? क्या हमें वो चीनी, चाय पत्ती वगैरह विजिबल होती है? नहीं होती, वो विजिबल नहीं होते ना हमें। सेम ऐसे लेमन जूस में, लेमन जूस के अंदर शुगर, नींबू वगैरह जो डलता है वो क्या हमें विजिबल होता है? नहीं होता। और चाहे हम उसकी फर्स्ट सिप ले, चाहे हम लास्ट से सिप लें, तो उसके अंदर जो होता है ना टेस्ट सेम ही आएगा, ओवरऑल टेस्ट क्या रहेगा, सेम रहेगा। जैसे कोल्ड ड्रिंक की बात करें, कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर भी है ना Through throughout the mixture क्या होगा? सेम कंपोजिशन रहेगी, क्योंकि जो टेस्ट होगा वो सिमिलर होगा, ठीक है। तो होमोजीनियस मिक्सचर वो मिक्सचर होते हैं विच है same composition throughout the mixture, कि होमोजीनियस के अंदर कंपोजिशन सेम रहेगी पार्टिकल्स की। अब अगर हम बात करें हेट्रोजीनियस की, हेट्रोजीनियस के अंदर क्या होता है, डिफरेंट कंपोजिशन होती है यहाँ पे थ्रू आउट द मिक्सचर। जैसे सैंड प्लस वाटर है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर सैंड और सैंड विजिबल हो गया हमें, चौक पाउडर प्लस वाटर हो गया, ऐसे ही ऑयल इन वाटर हो गया, तो इनके अंदर क्या होता है, डिफरेंट कंपोजिशन होती है थ्रू आउट द मिक्सचर। तो ये बेसिक टर्मिनोलॉजी थी जो इस चैप्टर के अंदर हमें आगे चल के मतलब कि काम आने वाली है। क्या क्या चीजें क्या होती हैं, आप लोग एक बार ये एनसीईआरटी से रीड आउट कर लेना कि homogeneous mixture, heterogeneous mixture, pure substances क्या होते हैं, मैटर को हम कैसे क्लासीफाई करते हैं, क्या उसकी इंपॉर्टेंस है chemistry की हमारी लाइफ में, उन सबको एक बार आप क्या कर लेना, एनसीईआरटी से रीड आउट कर लेना। कल हम नेक्स्ट लेक्चर लेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, आगे इसको डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक कर, कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.